हलो स्टूडेंट्स मेरा नाम दॉक्टर केजन पुरही थे CSIR NET और SET exam की तयारी कैसे आप एक साथ कर सकते हैं लगबग 5 स्टेट में SET का notification निकला हुआ है जो कि स्टेट eligibility test होता है जो कि just like CSIR NET exam होता है यहाँ पे कुछ चीज़े थोड़ी सी अलग होती है तो जो स्टेट यहाँ पे SET exam की तयारी कर रहे है अगर वो NET exam की तयारी करते है तो उनको क्या extra पढ़ना पड़ेगा और क्या अगर NET exam की तयारी अगर आप कर रहे है तो SET exam की तयारी यहाँ पे हो जाएगी यह सब बात है मैं आपके सामने इस जुनिया पे चार स्टेट का सेट का नौटिफिकेशन निकला हुआ है। डी सेट जुकर गुजरा सेट एकजाम है। इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे पेपर वन जो कि CSIR NET और SET exam में आता है तो जो CSIR NET उसका paper 1 जो होता है वो purely general aptitude पे होता है यहाँ पे 20 question आते हैं और आपको 15 करने होते हैं और हर question 2 mark का होता है मतब 30 marks का weightage यह रखता है जहाँ पर number and simplification, LCM, HCF, averages quadratic equations, sequence and series, shirts and indices logarithm, percentage, profit and loss, simple and compound interest ratio, proportion and then अलग अलग और भी topic हैं जिन पे question पूछे जाते हैं इनके जो videos हैं मेरे YouTube पे available हैं आप जाके देख सकते हैं बात करते हैं सेट exam के बारे में तो जो सेट exam का paper 1 होता है उसका weightage 50 marks का होता है इस उन्हें पर negative marking नहीं होती है हाँ इधर CSIR NET में negative marking होती है यहाँ पर इडर नहीं होती है यहाँ पर आपका जो teaching and research aptitude reasoning, comprehension, general awareness इस topic पर questions बनते हैं इस उन्हें यहाँ पर CSIR NET का जो general aptitude होता है इसका थोड़ा level होता है यहाँ पर ultimately आपकी mathematical approach पूची जाती है पर इस उन्हें यहाँ पर ऐसा नहीं है अब बात करते हैं से उन paper 2 जो subject का paper आता है उसमें क्या difference है पिस उन्हें यहाँ पर mathematics की बात करें तो दोनों का जो syllabus होता है वो पूरा का पूरा सेम होता है मतब सेट exam और CSIR NET exam का जो syllabus होता है वो सेम ही होता है CSIR NET exam वो सब topics होते हैं जिसे के first unit है उसमें real है linear है second unit में आपका second unit में आपका complex है modern है third unit है जहाँ पर आपको partial differential equation, ordinary differential equation है उसके बाद integral equation, calculus of variation, numerical classes, classical mechanics है यह साथ topics यहाँ पर पूछे जाते हैं पर सुनिए आपर तहरी कैसे करनी है आपको subject की देखो जो first paper है अगर आप set exam का तो आप आराम से कर सकते हो बस अगर आपको CSIR net का first paper करना है तो मैंने आपको बोला है मेरे YouTube पे वीडियोज है प्रीवेज सिर्क बहुत सारे अच्छे च्छे मैंने वीडियोज अपलोड कर रहे हैं जितने भी papers मैंने देखे है उसमें almost questions होते हैं वो CSIR net के previous year question होते है या उस type के questions होते है पहली बात तो जो set exam का level होता है वो CSIR net से थोड़ा easy होता है नॉमली यहाँ पे previous year questions आपको मिलेंगे उस type के questions मिलेंगे level of difficulties होता है वो easy to moderate होता है पर CSIR net में यहाँ पे थोड़ा सा जो level होता है वो tough होता है यहाँ पे हमेशना आपको नए questions मिलेंगे यहाँ पे questions repeat नहीं होते है concept repeat होते है पर question repeat नहीं होते है पर CSIR net के जो questions होते है अच्छे level के जो questions होते है वो set exam में आपको मिल जाएंगे क्योंकि यहाँ पे जितने भी questions आपको मिलेंगे वो almost यही से उठा के होते है आप देख सकते है previous question अगर आप देखेंगे set exam के मैंने राजस्तान का set exam देखा था almost और भी the website exam के question paper देखे मैंने तो वहाँ पे आपको यह दिखेगा अगर आप मेरी combat series की book है अगर आप मेरी classes attend करते है तो set exam crack करना आपके लिए easy है वैसे CSIR level का हम लोग पढ़ाते है CSIR net के काफी सारे previous year question भी मैं अपनी classes के अंदर कराता हूँ तो आप set exam बहुत easy लिए यहाँ पे crack कर सकते है तो बात करते है difficulty level के बारे में set exam होता है easy to moderate होता है CSIR net का level थोड़ा सा tough होता है एक और मैं आपको बताना चारा हूँ जो बहुत बला difference है और वो यह है कि यहाँ पे आपको 150 questions मिलेंगे और आपको तीन गंडे में question paper solve करना पड़ता है मतलब first paper में 50 question and जो second paper होता है वहाँ पे 100 question होता है जो यहाँ पे negative marking आपको नहीं होती है प्लस यहाँ पे यह ध्यान देने के सब्सक्रत है कि 180 minute में आपको 150 question करने होगे पर CSIR net में ऐसा नहीं होता है CSIR net में अगर बात करी जाए part A, part B और part C part A में आपको 15 question करने 20 में से part B में आपको 40 में से 25 question करने part C में आपको 60 में से 20 question करने तो total अगर question की बात करी जाए तो 15, 25 और 20 मतलब आपको यहाँ पे 60 question करने 180 सी गंटे में तो हर question में आपको 3 minute मिलता है मतलब यहाँ पे थोड़े जो questions होते हैं उनमें calculations होती है यहाँ पे ऐसा नहीं होता है यहाँ पे क्यूंकि आपको time कम मिल रहा है तो questions भी थोड़े से easy type की होते हैं जहाँ पर calculations कम होती conceptual questions जादा होते हैं तो pattern में भी यहाँ पे difference है और यहाँ पे जो cut off होता है वो normally 45-50% के आसपास जाता है set exam के अंदर CSIR NET का cut off होता है वो जिते भी students appear होते हैं उनका जो top 6% होता है या कभी-कभी इसको थोड़ा सा increase भी कर लेते हैं उसके साब से यहाँ पे होता है तो यह main difference है CSIR NET और set exam में तो आपको बताना चारहों कि अगर आप CSIR NET exam की तहरी करते हैं तो set exam को बहुत easily आप कर सकते हैं कर रहे हैं और अगर आप CSIR जोइन करना चारहे हैं तो हम लोग स्टार्ट करने वाले है CSIR जो कि हमारा math care app है वहाँ पे आपको मिलने वाली है और यह जो CSIR है हम शुरू करने वाले हैं 50 October से और यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बताना चाता हूँ फुल एन मॉक टेस्ट एंड IADJM PYQ का आपको टेस्ट पेपर पूरा का पूरा मिल जाएगा येर वाइस पुराने तीन से चार साल के कॉश्ट पेपर का इसी ताइब सम देने वाले CSIR नेट की टेस्स स्रीज है पर अभी हम आपको इसको प्रोवाइट कर रहे है 12009 में मनदब 1299 के अंदर दोनों मिलने वाली है मनदब 1299 इसकी प्राइज है और 1299 इसकी प्राइज है इसको ये जो प्राइज है ये 15 ओक्टोबर तक रहेगी से हम लोग 1599 कर देंगे मताब 20 ओक्टोबर तक ये जो टेस्स की रहेगी ये 1299 रहेगी उसके बाद 1599 हो जाएगी पर अगर कोई मैच्स का स्टूडेंट है उसको चाहिए मैथमेटिक्स एंड जनरल एप्ट्वीट दोनों की टेस्स स्रीज इसकी जो प्राइज है वो 1999 है यहाँ पर आपको मैथमेटिक्स एंड जनरल एप्ट्वीट दोनों की टेस्स स्रीज मिलने वाली है सबसे अच्छी बात है कि जनरल एप्ट्वीट की जो टेस्स स्रीज है इसके साथ साथ आपको एक कोर्स भी मिल जाएगा वीडियो कोर्स जहाँ पर प्रिवेस एर क्वेशन्स और कुछ नए क्वेशन्स की जो वीडियो सॉलिशन्स है वो आपको यहाँ पर टेस्स स्रीज के साथ फ्री मिलेंगे साथ साथ यहाँ पर वीडियो कोर्स भी मिलने वाला है वन टू डबल लाइन के अंदर तो कोई भी स्टुडिकल लाइफ साइंस, फिजिक्स, केमेस्ट्री का है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा यहाँ पर चांस है बाकी अगर आप पूरा कोर्स लेना चाहरें और अगर आप CSIAR NET की तेहरी करना चाहरें तो हमारा जो उधे बेच उसकी प्राइज एड ट्रिपल लाइन है अगर जून 2020 एक्जाम की तेहरी करना चाहरें, यहाँ पर आपको मिलेगा Foundation Course, Test Series, Combat Test Series, DPP Solution, Live, Recorded, PDF Notes, सब कुछ आपको यहाँ पर इंक्लूड होके मिल जाएगा अगर आप IIT Gym का प्रारम बेच जोइन करना चाहरें, तो 2024 के लिए जो प्राइज हो एट ट्रिपल लाइन है, 2025 के लिए जो प्राइज हो वन फो ट्रिपल लाइन है, यहाँ पर आपको Foundation, Test Series, DPP Solution, Live है, Recorded है, and PDF Notes, यह सब आपको मिलने वाला है बाकि अगर आप हमारी बुक्स लना चाहरें, तो यह Amazon and Flipkart पे अविलेबल है, आप इनको बाई कर सकते है, and अगर आप हमारा एप डाउनलोड करना चाहरें, तो यह जो Math Care App है, यह iOS and Android दोनों पे अविलेबल है, इनका लिंक आपको डिस्क्रिशन लिल जाएगा, इस तो morning म combat series होती है, जो की free होती है, और इसकी जो class होती है, सुबह 9 से साड़ेतस होती है, इसका link आपको मारा telegram group है, यहाँ पर daily सुबह आपको 9 बज़े मिल जाता है, आप इसको join कर लीजे, so that कि आपको notification time to time मिल जाएंगे, और अगर आप हमारी combat series को buy करना चाहते हैं, अगर आप recorded इसको देखना चाहरे है, उसके PDF notes आपको चाहिए, साथ में topic wise test ही है, तो उसकी जो prize है, वो triple 9 है, तो आप वहाँ से buy कर सकते हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, match care app पे कैसा आपको subscription लेना, इसका video आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं, अगर आप हमारी one shot series देख आपको आपः